आप सभी लोगों का हमारी Shama's gardening में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको विंटर के ऐसे प्लांट्स लेके आई हूँ जो बहुत कम धूप में खिलते हैं। उनको तेज़ धूप बिल्कुल पसंद नहीं है और विंटर में तो वैसे भी बहुत कम धूप आती है। कुछ प्लांट ऐसे हैं जिन्हें आप शेड में रख सकते हैं, शेड में भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग करते हैं और उनके लिए धूप बिल्कुल ना के बराबर चाहिए होती है। जैसे कि एक घंटे की मिल जाए, डेढ़ घंटे की मिल जाए, दो घंटे की, उससे ज़्यादा धूप नहीं है तो कोई बात नहीं, बहुत अच्छी फ्लावरिंग करते हैं। तो स्टार्टिंग करते हैं ऐसे प्लांट जो बहुत अच्छी फ्लावरिंग के साथ साथ और कम धूप में शेड में फ्लावरिंग करते हैं। बालसम, बालसम सभी लोग जानते हैं कि बहुत अच्छी वैरायटी होती है और इसको कम धूप कम पानी की ज़रूरत होती है। ज़्यादा पानी या अगर ज़्यादा धूप मिलती तो प्लांट ये नहीं सर्वाइव कर सकता है। तो इसको सुबह की या इवनिंग की थोड़ी सी धूप मिल जाए तो उसमें ये बहुत अच्छे सर्वाइव करेगा और बहुत कम पानी दीजिएगा। ये बात का ख्याल ज़रूर रखिएगा कि इसको पानी मिट्टी ड्राई होने के बाद ही दीजिएगा। खुद इनकी जड़ ब्रांचेस में पानी होता है जिससे ये प्लांट सर्वाइव करते रहते हैं। अब आ जाते हैं सेकेंड नंबर। ये बहुत अच्छा फ्लावर प्लांट है और परमानेंट है। इसमें कलर वैरायटी बहुत सारी आती हैं और शेड में भी आता है और मेरे पास रेड कलर का है ये प्लांट और फ्लावरिंग भी बहुत अच्छी करता है। इसको आप इंडोर रख सकते हैं, ऐसी जगह जहाँ छन की धूप थोड़ी थोड़ी आती रहे। तेज़ धूप में रखेंगे तो प्लांट ये सर्वाइव नहीं करता है, तो ऐसी जगह रखिएगा इसको। और इसके लिए पानी हम बात कर लेते हैं, पानी मिट्टी ड्राई होने के बाद ही दीजिएगा कि मिट्टी हल्की सी ड्राई जब हो जाती है तभी इसको पानी दीजिए, नहीं तो ज़्यादा पानी देने से ये प्लांट गल के ख़राब हो जाता है। और फर्टिलाइज़र की बात करते हैं तो एक महीने में आप लीप के फर्टिलाइज़र दे सकते हैं, वहाँ ये बहुत अच्छे से सर्वाइव करेगा और बहुत अच्छी आपको फ्लावरिंग करता रहता है। फूल बहुत प्यारे आते हैं। हमारे यहाँ इसका रेट है टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ में रेट है और कलर वैरायटी बहुत सारी है। चलिए आप जो मैं आपको दिखाऊंगी, कोशिश यही करूँगी कि आपको कई देखिए मेरे यहाँ मिट्टी देखिए इस तरह से मैंने आज ही पानी डाला है, वो भी बहुत थोड़ा थोड़ा पानी देती हूँ मैं इसमें। और इंडोर रखिए। आप जो फूल दिखा रही हूँ वो है प्रेम रोज़। प्रेम रोज़ इसका फ्लावर है और बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है और गुच्छों में फूल खिलते हैं इसके। और ये परमानेंट नहीं है, ये आपको अप्रैल तक बहुत अच्छी फ्लावरिंग करेंगे। हैंगिंग बास्केट में भी इसको लगा सकते हैं और इसमें भी वही मेथड है, आप इसमें पानी कम दीजिएगा, ज़्यादा पानी देने से पत्तियां गल जाएंगी और फ्लावर की वैरायटी बहुत अच्छी होती है और कई कलर में इसके फ्लावर आते हैं जिससे आपको अपने गार्डन को सजाने में बहुत मदद मिलेगी। तो ऐसे प्लांट लगाइए और या अपने घर को सजाना चाहते हैं, इंडोर रखना चाहते हैं तो इसको इंडोर रख सकते हैं। ऐसी जगह जहाँ एक डेढ़ घंटे की इसको धूप लगे या बालकनी आपके ऐसी हो जहाँ धूप बहुत कम आती है, वहाँ भी ये बहुत अच्छे सर्वाइव करेंगे। आप एक बहुत प्यारा फ्लावर प्लांट्स में दिखाने जा रही हूँ, लेडी पर्स के नाम से बहुत ज़्यादा फेमस है और फिफ्टी रुपीज़ में एटी रुपीज़ की रेंज में मिलता है। कलर वैरायटी बहुत अच्छी चीज़ की होती है रेड, येलो, बहुत प्यारे प्यारे और काफ़ी बंचिंग में फूल खिलते हैं। इसको बिल्कुल लेडीज़ की पर्स की तरह बिल्कुल होता है ये और बहुत प्यारा लगता है। परमानेंट नहीं है ये, आपको अप्रैल मई तक फ्लावरिंग करता है। शेड में आप ऐसी जगह रख सकते हैं जहाँ एक डेढ़ घंटे की धूप होती हो या बालकनी में ऐसी जगह रख सकते हैं। पानी आपको देना है बहुत कम और मिट्टी ड्राई होने के बाद ही ज़्यादातर कोशिश कीजिएगा विंटर फ्लावर्स और जो इंडोर प्लांट है उनमें पानी बहुत कम की ज़रूरत होती है। अब मैं एक वैरायटी एक और आपको दिखा रही हूँ, ये भी बहुत अच्छा फ्लावर प्रेमुला, ये भी बहुत प्यारी फ्लावरिंग करता है और हैंगिंग बास्केट में भी लग सकते हैं। इसको भी कम धूप की ज़रूरत है और कलर वैरायटी इसमें भी बहुत अच्छी अच्छी आती है। हमारे यहाँ ये एटी रुपीज़ की रेंज में मिल जाता है और बहुत अच्छी फ्लावरिंग करते हैं। प्यारे प्यारी काफ़ी ब्रांचेस इसमें निकलती हैं, पूरा एक गुच्छा आता है उसमें फूल खिलते हैं। पानी आपको उस हिसाब से कम देना है कि धूप ज़रूरी होती है प्लांटों के लिए, मगर कुछ प्लांट ऐसे होते हैं जिनको धूप बहुत कम चाहिए होती है और जिसमें ये सर्वाइव करते हैं। ये एक बहुत प्यारा और बहुत फेमस फ्लावर प्लांट है ग्लेजोनिया। ये मैं इंडोर रखती हूँ, देख रहे हैं मेरे इंडोर में रखा हुआ है ये प्लांट और अच्छे से सर्वाइव भी कर रहा है, बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है, बहुत कम पानी देना पड़ता है। और इस प्लांट को आप हमारे अपने यहाँ या हमारे यहाँ नर्सरी में तो ये वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ की रेंज में मिलता है और बहुत सर्दियों को बहुत पसंद करता है। ऐसी जगह इसको रखिएगा जहाँ इसको थोड़ी थोड़ी धूप मिलती रहे और आराम से सर्वाइव, या नेट के नीचे रखिएगा, नेट के नीचे भी रख सकते हैं, बालकनी में भी रख सकते हैं जहाँ बहुत कम धूप आती हो। ज़्यादा धूप की वजह से इसकी जो पत्ते हैं इनमें पानी होता है और ये पानी ज़्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकते, इसलिए इसकी कटिंग के थ्रू, पत्ते की कटिंग के थ्रू भी ये कट लग जाता है बहुत आसानी से। इसके ऐसे लीव्स हैं, इसकी जैसे हम लोग क्लैंचोई लगाते हैं, जैसे क्लैंचोई लगाई जाती है कटिंग के थ्रू, इसको भी इसी से लीव्स के थ्रू लगाते हैं। और क्लैंचोई तो बहुत ज़्यादा फेमस है, बहुत प्यारी फ्लावरिंग होती है, इसको भी बहुत कम धूप की ज़रूरत पड़ती है और ये परमानेंट प्लांट है, समझ लीजिए। ये सालों साल हमारे गार्डन में रहता है और हर साल हमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। तो कलंचोई के बारे में भी सभी लोग जानते हैं, इसको भी पानी की बहुत कम ज़रूरत होती है और इसको भी आप इंडोर रख सकते हैं, ऐसी जगह इंडोर रख सकते हैं जहाँ बहुत कम धूप आती है और बहुत अच्छे से ये प्लांट वहाँ सर्वाइव करे। प्लांट का साइज़ के बारे में आप लोगों ने बहुत पूछा है कि प्लांट की जो पॉट हमें दें कितने बड़े साइज़ का होना चाहिए। कुछ प्लांट होते हैं बहुत कम पॉट में शिफ्ट हो जाते हैं और सर्वाइव कर जाते हैं, तो इसको मैंने पाँच इंच की है, आप इंच के पॉट में रख सकते हैं। चलिए अब बहुत अच्छे फ्लावर प्लांट्स हैं, इसके बारे में बात नहीं, जो बहुत ढेर सारे फूल खिलाता है और बहुत प्यारा लगता है। इसकी कलर वैरायटी तो बहुत ज़्यादा जानते हैं, हमारे यहाँ ये फिफ्टी रुपीज़ की रेंज में मिल जाता है और बहुत प्यारे फूल खिलते हैं। इनको भी आप ज़्यादा तेज़ धूप में मत रखिएगा, इनको नॉर्मल धूप में लग सक सकते हैं, जैसे एक डेढ़ घंटे दो घंटे की धूप लग रही है वहाँ ये अच्छे से सर्वाइव करेंगे। फूल तो एक एक डेढ़ डेढ़ महीने रहते हैं इनके और बहुत अच्छा शेड में रखेंगे तो काफ़ी दिन चलते हैं। अगर आप इनको ओपन धूप में रखेंगे तो बहुत ज़्यादा धूप अगर लगती है प्लांटों की तो फिर प्लांट वो डेड हो जाते हैं, फ्लावरिंग अच्छी नहीं करते हैं। तो इसलिए इनको भी आप इसको थोड़ा शेड में रखिए। और बात कर लेते हैं बहुत अच्छा बिगोनिया। बिगोनिया तो बहुत फेमस है, बहुत प्यारे फ्लावर प्लांट है, हर नर्सरी में मिल जाते हैं और बहुत नाजुक भी होते हैं। देखिए इनको बहुत तेज़ धूप रखेंगे तो इनकी जो ऊपर की कलियां हैं या फूल हैं बर्न हो जाते हैं, जलने लगते हैं, लीव्स जलने लगते हैं, तो इनको बहुत कम धूप की ज़रूरत होती है। ओपन धूप मत दीजिएगा, डायरेक्ट धूप लगेगी तो प्लांट ख़राब हो जाएगा। अगर आपको सेमी शेड या छायादार जगह या विंडो में रख रहे हैं तो वहाँ चले गए, वहाँ धूप छन के इनको थोड़ी बहुत लग रही है तो वो बहुत अच्छे सर्वाइव करते हैं। कलर की वैरायटी बहुत अच्छी आती है, ब्लैक, सॉरी ब्लैक ब्लैक नहीं, वाइट है, रेड है, क्रीमी है, येलो है, इस तरह से इसके काफ़ी कलर मिल जाते हैं और बहुत प्यारा लगता है। लीव्स के भी कलर काफ़ी आते हैं, ब्राउन और पिंक, सॉरी ब्राउन हो जाएंगे, ग्रीन हो जाएंगे, तो बहुत प्यारा शेड में भी आते हैं, बहुत प्यारे लगते हैं। तो इनको भी आप पाँच इंच के पॉट में या हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं। पानी बहुत कम दिख रहे हैं, देख रहे हैं कि गमलों में भी मैंने बहुत कम पानी दिया है। मिट्टी हल्की सी ड्राई होने के बाद ही मैं पानी देती हूँ, जिससे प्लांट हमारे यहाँ अक्सर सर्वाइव करते हैं और बहुत अच्छे से चलते हैं। अब आ जाते हैं एक मंकी प्लांट, इसको कहते हैं, वैसे कई नाम होते हैं और हमारे यहाँ तो इसको मंकी प्लांट्स कहा जाता है। फ्लावरिंग बहुत अच्छी करते हैं, बहुत प्यारे फूल होते हैं, परमानेंट नहीं है ये प्लांट। आप इसको हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हो बहुत कम धूप में। मैंने इसको ट्राई भी किया है, अगर हम इसको ज़्यादा धूप देते तो जो सारी लीव्स हैं या फूल हैं इसके जल जाते हैं, बर्न हो जाते हैं, तो ये फायर प्लांट नहीं चलता। तो चलिए मैंने आपको बहुत अच्छे फ्लावर प्लांट्स दिखाए हैं जो बहुत कम धूप में चलते हैं। तो अगर इसकी अकॉर्डिंग आप और भी कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी वीडियो पे कमेंट्स कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल बटन दबाना ज़रूर याद रखिए, जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank for watching my video. बहुत बहुत धन्यवाद।